Welcome friends. दोस्तों, अभी तीन चार दिन पहले मैंने कम्युनिटी पे एक पोस्ट किया है, आप मेरे चैनल पर विजिट करें और मेरे जो कम्युनिटी वाला सेक्शन है उसमें इस पोस्ट को ज़रूर देखें। वहाँ मैंने पूछा है कि यदि आपके घर में छः महीने से दो साल के बीच का बच्चा है तो क्या आपने कभी उसका Haemoglobin टेस्ट करवाया है, और यदि करवाया है तो उसकी वैल्यू क्या है। देखिए, इस पोस्ट के पीछे मेरा एक उद्देश्य यही है, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है छः महीने से दो साल का, ये एक बहुत क्रिटिकल टाइम पीरियड है। यहाँ पर बच्चे के ऑर्गन्स, स्पेशली ब्रेन की ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही है और उस ब्रेन की ग्रोथ के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो होता है Haemoglobin ब्लड। वो एक ज़रूरी चीज़ों में से एक इंक्लूडेड है। और यहाँ पर बच्चे को क्योंकि छः महीने पर हम कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग स्टार्ट करते हैं, तो हमारे दिमाग में ये बात रहनी चाहिए कि जो भी हम डाइट बच्चे को दे रहे हैं उसके अंदर उसके पास में Iron, जो कि Haemoglobin को बनाने के लिए एक ज़रूरी तत्व है, वो उसे मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और ज़्यादातर केसेज में आप देखेंगे कि बच्चे की डाइट में Iron कम जा रहा होता है, उसका Haemoglobin का लेवल कम हो रखा होता है। आप मेरी इस पोस्ट के जितने भी रिप्लाई आए हुए हैं, कमेंट्स आए हुए हैं, आप उनको देखिए और आप खुद समझ जाएंगे कि कितने बच्चे हैं, कितना परसेंटेज है बच्चों का जो कि एनीमिया की तरफ जा रहा है। क्योंकि ग्यारह ग्राम से नीचे यदि बच्चे में Haemoglobin है तो वो ठीक नहीं है। और मेरी राय के अंदर, मेरी ओपिनियन में, आपका बच्चा यदि एक साल का है तो आप उसका एक बार Haemoglobin टेस्ट जो होता है ब्लड के द्वारा किया जाता है, वो एक टेस्ट ज़रूर करा के देखें कि बच्चे की अंदरूनी हेल्थ किस तरह की है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी डाइट की बात करूंगा जो कि बच्चे का खून बढ़ाने में या बच्चे के Haemoglobin बढ़ाने में एक ज़रूरी चीज़ है, मतलब उसको बढ़ाने के लिए एक सहायक है। कारण क्योंकि इसके अंदर Iron अच्छा मिलता है। और ये जो वेजिटेबल है, ये, ये वेजिटेबल है beetroot, जिसे हम बोलते हैं चुकंदर। चुकंदर के अंदर हंड्रेड ग्राम के अंदर लगभग पॉइंट एट मिलीग्राम Iron है और ये Iron ये जो Haemoglobin को बनाता है। इसको हम कब स्टार्ट कर सकते हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, इससे रिलेटेड मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। देखिए, beetroot जो है इसे कब से स्टार्ट किया जा सकता है बच्चे को? इसे तब से दे सकते हैं जब हम बच्चे की कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग स्टार्ट करते हैं, मतलब छः महीने पर। छः महीने पर आप इसकी प्यूरीज बना सकते हैं, beetroot की प्यूरीज बना सकते हैं, क्योंकि बच्चा अभी चबा नहीं पाएगा। और beetroot की प्यूरी कैसे बनानी है वो मेरे आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, मैंने लिंक दे रखा है। तो beetroot की जो प्यूरीज हैं वहाँ से स्टार्ट किया जा सकता है। और एक स्पेशल चीज़ कि कई बार मदर्स के कमेंट आए हुए हैं पहले कि beetroot की जब प्यूरी खिलाई जाती है या दूसरे रूप में दिया जाता है तो इससे बच्चे की जो पोटी है और यूरिन है वो ब्राइट रेड कलर का आ सकता है। उसको लेकर के कोई टेंशन नहीं करें, उसको लेकर के कोई चिंता नहीं करें।
एक दूसरा कंसेप्ट जो आजकल चल रहा है baby led weaning का, जिसमें बच्चे को फिंगर फूड्स जो होते हैं वो ऑफर किए जाते हैं छः महीने पर जब उसकी कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग स्टार्ट करते हैं, तो वो भी फिंगर फूड्स भी इसके द्वारा दिए जा सकते हैं, उसको भी इसमें बनाया जा सकता है beetroot को। आप थोड़ा सा चोकिंग का ध्यान रखें और बच्चे को खाना खिलाते समय बस एक हाथ की दूरी पर उसे रखें, जिससे कि आप वहाँ प्रेजेंट रहें, आप देखते रहें उसको। baby led weaning एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है मेरी ओपिनियन में। इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, इससे रिलेटेड मेरा एक पूरा वीडियो है, आप मेरे वीडियो पर जा कर के उसको आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल रहा हूँ और ऊपर जो आई बटन है इसको क्लिक करके भी आप डायरेक्ट उस वीडियो पे जा सकते हैं। कई बार ये पूछा जाता है कि beetroot जो है इससे क्या बच्चे को एलर्जी हो सकती है क्या, क्योंकि कई ऐसे फूड हैं जिनसे कि जो कि एक एलर्जी का कॉमन कारण है, जिसमें जैसे पीनट्स हो गए हैं, आपके पास में डेयरी प्रोडक्ट्स जो हैं वो हो सकते हैं, लेकिन जो beetroot है ये एक कॉमन फूड एलर्जी का कारण नहीं है। वैसे तो किसी भी बच्चे को किसी भी फूड से हो सकती है, लेकिन कुछ जो आठ नौ कैटेगरी जो एलर्जी वाले फूड हैं उस कैटेगरी में beetroot नहीं है। आप इसे दे सकते हैं और जैसे हर फूड को दिया जाता है स्टार्टिंग में कि उसे दिया, कम मात्रा में स्टार्ट कराया और तीन चार दिन ऑब्जर्व किया बच्चे को, डेली हल्की हल्की मात्रा बढ़ाते गए और जब देखा कि नहीं बच्चे को किसी तरह की कोई रैशेज नहीं आ रही है, कोई एलर्जी के लक्षण नहीं है, तो आप निश्चिंत हो जाते हैं कि हाँ ये फूड सही है। कई बार ये पूछा जाता है कि क्या beetroot से पॉइजनिंग का खतरा है क्या, क्योंकि इसके अंदर नाइट्रेट्स हैं। देखिए नाइट्रेट्स हैं, लेकिन ऐसे बहुत सी वेजिटेबल जो रूट वाली हैं उनके अंदर नाइट्रेट्स होते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं देखा गया कि उससे कोई बच्चे को पॉइजनिंग का खतरा रहे। इवन जो एल्डरली पर्सनस हैं जो मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं और जिन्हें Blood Pressure की समस्या है, उनके लिए और भी अच्छा है, क्योंकि नाइट्रेट्स जो हैं वो बॉडी में जाकर नाइट्रिक ऑक्साइड में चेंज होता है और वो वेजोडाइलेटेशन मतलब वेसल्स को डायलेट करता है, Blood Pressure को कम करता है। तो ऐसे कोई भी व्यक्ति जो Blood Pressure की दवाइयाँ खा रहे हैं वो beetroot खाने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें, क्योंकि ये Blood Pressure को कम करता है और एक अच्छी चीज़ है। हाँ, एक दिक्कत ज़रूर है इसके साथ कि यदि आप इसको as a finger food use कर रहे हैं तो ये क्योंकि थोड़ा फर्म है, थोड़ा टाइट है और थोड़ा स्लिपरी है, तो बच्चे को चोकिंग का खतरा हो सकता है। तो यदि आप baby led weaning पे जा रहे हैं beetroot के साथ में, तो आप ये श्योर करें कि आप बच्चे के पास ही बैठे हुए हैं, चोकिंग का खतरा हो सकता है, इसलिए आप थोड़ी सावधानी इसके लिए ज़रूर बरतें। तो खून बढ़ाने के लिए, क्योंकि Iron बहुत अच्छा है, खून बढ़ाने के लिए बहुत मददगार है, मेरी आप सभी लोगों से सजेशन है, मेरा मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चे की डाइट में beetroot को ज़रूर जोड़ें और Iron के महत्व को, Hemoglobin के महत्व को आप ज़रूर ध्यान दें। और जो भी व्यक्ति जो अभी तक जिन्होंने मेरी इस पोस्ट के लिए कमेंट नहीं करा है, प्लीज़ यदि आपके घर में बच्चा है, छः महीने से दो साल के बीच का बच्चा है, जहाँ पर ब्रेन की ग्रोथ बहुत तेज़ हो रही है, अस्सी परसेंट लगभग ब्रेन दो साल तक बन जाएगा, तो वहाँ पर आपने यदि बच्चे का टेस्ट नहीं कराया है एक साल पर, तो एक टेस्ट करा लें और Haemoglobin कितना है उसके ऊपर ज़रूर ध्यान रखें। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी मिली होगी, beetroot की इंपॉर्टेंस पता चली होगी, Iron की इंपॉर्टेंस और Haemoglobin की इंपॉर्टेंस का पता चला होगा। तो आपको यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे अगले जो वीडियोज हैं उसमें भी मैं Iron से ही रिलेटेड जो डाइट हैं, जो Haemoglobin बढ़ाने में सहायक हैं, मैं आपके साथ लेके आता रहूँगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चे के बॉडी के अंदर उसका एक सही मात्रा में Haemoglobin बना रहे।